गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम उत्तर वैदिक काल की धार्मिक स्थिति के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, उत्तर वैदिक काल क्या था, उत्तर वैदिक काल की सामाजिक दशा, राजनीतिक दशा, ऋग्वैदिक काल, वैदिक काल, इन सब के बारे में हमने जानकारी पहले वाले वीडियोज में प्राप्त की है। तो देखिएगा, उत्तर वैदिक काल का समय, तो उत्तर वैदिक काल है ये एक हज़ार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व का काल माना जाता है। और देखिएगा, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल में क्या अंतर था, किस लिए ये अंतर आया और हम वैदिक काल को दो भागों में क्यों डिवाइड करते हैं। तो वैसे देखिए तो वैदिक काल है उसका समय 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व है और वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल कहाँ से कहाँ तक था? 1500 से लेकर 1000 ईसा पूर्व है और उत्तर वैदिक काल 1000 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व है। तो ऐसे क्या नौबत आई कि वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया। तो देखिएगा, ऋग्वैदिक काल से ऋग्वैदिक काल का जो समय है वो ऋग्वेद से ही हमें हम जान सकते हैं, उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और क्या होता है कि एक हज़ार ईसा पूर्व में भारत में लोहे धातु का प्रारंभ होता है और लोहे के भारत में आने से क्या होता है कि बहुत ज़्यादा परिवर्तन आते हैं। सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक सभी स्थितियों में वृहद स्तर पर परिवर्तन आते हैं, जिसके कारण उत्तर वैदिक काल को हम अलग से पढ़ते हैं क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा चेंजेज आए थे। ठीक है, तो देखिएगा हम पढ़ते हैं उत्तर वैदिक काल की धार्मिक स्थिति। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, उत्तर वैदिक काल की जो धार्मिक दशा वो बहुत ज़्यादा अब जटिल हो गई थी। यज्ञों का महत्व बहुत बढ़ गया था। यज्ञों की प्रक्रियाओं में भी बहुत ज़्यादा जटिल जटिलता आ गई थी। अब यज्ञ उनको एक सर्वश्रेष्ठ जो ब्राह्मण होता था वही करवा पाता था और यज्ञ वो एक माह से लेके एक साल तक भी चलते थे। इस समय में अनेक प्रकार के यज्ञ प्रारंभ हुए थे। अश्वमेध यज्ञ है, राजसूय यज्ञ है, वाजपेयी यज्ञ है, ये सारे के सारे यज्ञ उत्तर वैदिक काल में प्रारंभ हो गए थे। यज्ञों के साथ ही साथ तप का भी बहुत महत्व बढ़ा था। तप का मतलब क्या होता है कि चाहे बारिश हो, चाहे गर्मी हो, चाहे सर्दी हो, एक जगह पे मनुष्य वो खड़ा होकर भगवान से प्रार्थना करता है, तप करता है, अपने शरीर को बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ देता है ताकि उसकी कोई इच्छा पूरी हो जाए। तो इस प्रकार से तप, इस प्रकार के जो तप थे वो भी उत्तर वैदिक काल में बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे और एक ज्ञान प्राप्ति का एकमात्र साधन लोग बाग हम वो तप को ही मानने लगे थे। तो कहने का मतलब ये कि उत्तर वैदिक काल तक आते आते क्या है कि धर्म में बहुत ज़्यादा जटिलता आ गई थी, कठिनाइयाँ आ गई थी। एक गृहस्थ व्यक्ति के लिए सामान्य तौर से धार्मिक जीवन यापन करना बहुत ही कठिन हो गया था।
तो उत्तर वैदिक काल में यज्ञ अनुष्ठान एवं कर्मकांडीय गतिविधियों में वृद्धि हुई। अनुष्ठानों एवं कर्मकांडों पर बल दिए जाने के फलस्वरूप इसके विरुद्ध में एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया हुई, जिसे आरण्यक तथा उपनिषद के माध्यम से उठाया गया। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, उसकी अति बहुत ही खतरनाक होती है, अर्थात अधिकता बहुत खतरनाक होती है। तो उत्तर वैदिक काल में भी ऐसा ही हुआ। यज्ञ ने इतने वृहद स्तर पर अपना विस्तार कर लिया था कि अब उसका अंत होना भी जरूरी था। तो यज्ञ यज्ञ में जो कर्मकांड होते थे उनके विरुद्ध अब लोगों ने आवाज उठाना प्रारंभ कर दिया था। भौतिक सुखों की प्राप्ति धर्म का उद्देश्य इस काल में भी बना रहा। लोगों को पंच महायज्ञ करने के भी धार्मिक आदेश थे। और पंच महायज्ञ कौन कौन से थे? ब्रह्म यज्ञ, देव यज्ञ, पितृयज्ञ, मनुष्य यज्ञ और भूत यज्ञ। तो ब्रह्म यज्ञ कौन सा यज्ञ था? अध्ययन एवं अध्यापन करना। देव यज्ञ होम करके देवताओं की स्थिति स्तुति करना। पितृयज्ञ पितरों को तर्पण करना। मनुष्य यज्ञ अतिथि सत्कार तथा मनुष्य के कल्याण की कामना करना। भूत यज्ञ जीवधारियों का पालन करना। यज्ञों में पशु बलि को प्राथमिकता दी गई तथा गाय, कपड़ा, सोना, घोड़ा आदि दान स्वरूप दिए जाते थे। शतपथ ब्राह्मण में उल्लेख आया है कि अश्वमेध यज्ञ में पुरोहित को उत्तर, दक्षिण, पूर्व तथा पश्चिम इन सभी दिशाओं का दान कर देना चाहिए। तीन ऋण, तो देखिएगा समाज में त्रिऋण भी थे। कौन कौन से थे त्रिऋण? देवऋण, ऋषि ऋण और पितृ ऋण। तो देवऋण में क्या था? देवताओं तथा भौतिक शक्तियों के प्रति दायित्व है। ऋषि ऋण, जो गुरु होता था उसको ऋण प्रदान किया जाता था, ऋषि ऋण होता था। पितृ ऋण, पूर्वजों के प्रति दायित्वबद्ध रहना। उत्तर वैदिक काल में सृष्टिकर्ता के रूप में ब्रह्मा, पालनकर्ता या संरक्षणकर्ता के रूप में विष्णु तथा पशुओं के देवता रुद्र अब क्या है, सर्वप्रथम हो गए थे। तो विष्णु और रुद्र हैं वो सर्वश्रेष्ठ देवता उत्तर वैदिक काल के हो गए थे। इंद्र, अग्नि, वरुण तथा अन्य ऋग्वैदिक देवताओं का महत्व अब कम हो गया था। तो ऋग्वैदिक काल में जो प्रमुख देवता थे कौन कौन से थे? इंद्र, अग्नि और वरुण। ये देवता अब, इन देवताओं का महत्व अब उत्तर वैदिक काल में कम हो गया था।
प्रमुख देवता के रूप में प्रजापति स्थापित हो गया था। प्रजापति को हिरण्यगर्भ भी कहा जाता था। अथर्ववेद में लोक धर्म की झांकी मिलती है। इंद्र द्वारा नागों एवं राक्षसों के वध का उल्लेख मिलता है। अश्विन को कृषि रक्षक का देवता तथा सवित्र को नए मकान बनाने वाला देवता माना जाने लगा। प्रतीकों की पूजा का आरंभ भी उत्तर वैदिक काल में हुआ। पूषण जो गोरक्षक थे, अब उनको शूद्रों के भी देवता माना जाने लगा था। उत्तर वैदिक काल के अंतिम दौर में यज्ञ, पशु बलि पशु बलि तथा कर्मकांड के प्रति तीव्र प्रतिक्रिया हुई। उपनिषद इन्हीं भावनाओं की अभिव्यक्ति हैं, जिसमें यज्ञ और कर्मकांड के स्थान पर ज्ञान को मुक्ति का मार्ग बतलाया गया है। आर्यों ने मृत्यु के पश्चात पुनर्जन्म से संबंधित विचारों को ग्रहण किया। बृहदारण्यक उपनिषद में पहली बार पुनर्जन्म के सिद्धांत को मान्यता प्रदान की गई। त्रिदेव त्रिदेव कौन से देवता थे? ब्रह्मा, विष्णु और शिव की संकल्पना भी उत्तर वैदिक काल में हुई। इस काल में उत्तरी दोआब ब्राह्मणों के प्रभाव के कारण आर्य संस्कृति का केंद्र बन गया था। ऋग्वैदिक काल के दो प्रमुख देवता इंद्र और अग्नि का अब पहले जैसा महत्व नहीं रहा। उनके स्थान पर उत्तर वैदिक काल में प्रजापति, जो देवकुल में सृष्टि के निर्माता थे, को सर्वोच्च स्थान मिला। विष्णु को सर्व संरक्षक के रूप में पूजा जाता था। ऋग्वैदिक काल में पूषण देवता, जो पशुओं का देवता माना जाता था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में पूषण देवता को शूद्रों का देवता माना जाने लगा। इस काल में देवताओं के प्रतीक के रूप में कुछ वस्तुओं की भी पूजा प्रचलित हुई, अर्थात कुछ प्रतीक चिन्हों की पूजा होने लगी थी। इस काल में बहुदेववाद, वासुदेव सम्प्रदाय तथा षडदर्शनों का आरंभ हुआ। षडदर्शन कौन से थे? सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा। उत्तर वैदिक काल में उपासना की पद्धति में यज्ञ एवं कर्मकांड प्रमुख हो गए। हालाँकि इस काल में भी आर्य भौतिक सुखों की कामना हेतु देवताओं से यज्ञ तथा प्रार्थनाएँ भी करते थे। इस काल में यज्ञ का महत्व इतना बढ़ गया कि देवताओं को भी यज्ञ के अधीन माना गया तथा देवता और पृथ्वी की उत्पत्ति भी यज्ञ से बताई गई। यज्ञ की महत्व, महत्वता वो बढ़ गई थी। यज्ञों में बड़ी मात्रा में कर्मकांड बढ़ा एवं मंत्रों के शुद्ध उच्चारण पर भी बल दिया गया।
पुरुष प्रधान समाज के तत्व प्रबल होने के साथ साथ देवियों का महत्व कम हुआ, क्योंकि समाज में पुरुष प्रभाव के तत्व प्रबल हो रहे थे। यहाँ तक कि इस काल में इंद्र, अग्नि, वरुण जैसे देवताओं का महत्व भी कम हो गया तथा प्रजापति, विष्णु, यक्ष, गंधर्व, दिग्पाल जैसे अर्ध देवता प्रमुख देवताओं के सहायक के रूप में स्थापित हुए। शिव को पशुपति महादेव के रूप में पूजा जाने लगा। अब देखिएगा वैदिक काल अर्थात ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल में धर्म के स्वरूप में परिवर्तन निम्न रूप से हुआ। तो देखिएगा कैसे हुआ। बहुदेववाद, जिसे पॉलीथिज्म भी कहा गया है, अर्थात बहुत से देवताओं को मानने वाले। तो ऋग्वैदिक काल में भी बहुत से देवताओं को माना गया, उत्तर वैदिक काल में भी बहुत से देवताओं को माना गया है। फिर क्या होता है, धीरे धीरे चेंज होता रहता है, जैसे कि एकाधिक देववाद, जिसे हेमाथिज्म कहा गया है। एकाधिक देववाद का मतलब क्या होता है कि अवसर के अकॉर्डिंग एक देवता को सर्वोच्च मान लिया जाता है। फिर अगला आता है एकेश्वरवाद, जिसको मोनोथिज्म कहा गया है, अर्थात एक ही ईश्वर, अर्थात अब ब्रह्म को मानने लग गए थे लोग बाग। फिर अंत में एक तत्ववाद, अर्थात एक ही आत्मा है और वह आत्मा ईश्वर में विलीन होती है, जिसे मोनिज्म कहा गया है। तो देखिएगा मैक्समूलर ने कहा है कि अवसर विशेष पर एक देवता सर्वोच्च हो जाता है तथा अन्य गौण हो जाते हैं, इसे हेमाथिज्म अर्थात एकाधिक देववाद कहा गया है। एकेश्वरवाद आरण्यक और उपनिषद में कहा गया है कि देवता एक ही है, अर्थात वो है ब्रह्म, सर्वोच्च देवता परम आत्मा। एक तत्ववाद उपनिषदों में कहा गया है कि एक ही तत्व है जिस, जिससे ब्रह्मा, देवता, मनुष्य, सृष्टि, पेड़ पौधे, अजीव की उत्पत्ति हुई है, अर्थात कण कण में भगवान है। अगला है प्रमुख धार्मिक पुरोहित। तो प्रमुख धार्मिक पुरोहित कौन कौन थे? होता, उदगाता, अघ्वर्यु और ब्रह्मा। होता कौन था? मुख्यतः प्रार्थना करने वाले इन पुरोहितों ने ऋक संहिता का पुनर्सर्जन किया। उदगाता सामवेद का गायन करने वाले पुरोहित। अघ्वर्यु यजुर्वेद का मंत्रोच्चार करने वाला पुरोहित। ब्रह्म इन सभी यज्ञों को विधि पूर्वक संपन्न कराने वाला पुरोहित।
तो धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो में हमने उत्तर वैदिक काल की धार्मिक दशा के बारे में जानकारी प्राप्त करी और मुझे आशा है कि आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियोस प्राप्त हों और आप इतिहास के बारे में नई नई जानकारी प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।